Hey everyone, thank you so much for joining in. Guys, Facebook ad series की इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि कौन-कौन सी ऐसी टर्म्स हैं जो कि आपका जानना ज़रूरी है, या मैं बोलूं कि अगर उनको जानते हैं तो काफ़ी इजी होगा आपको समझने में, क्योंकि जैसे जैसे ये एड सीरीज़ आगे बढ़ेगी वैसे वैसे मैं टर्म्स का यूज़ जो है वो बढ़ा दूंगा। अभी हम लोग क्या करते हैं कि जो भी टर्म हमें नहीं मिलती है उसका पहले मैं एक्सप्लेनेशन देता हूं और फिर उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। लेकिन as a Facebook ad expert या फिर Facebook ad एग्जीक्यूटिव या ट्रेनी, आपको ये चीज़ समझनी ज़रूरी है कि जो टर्म्स हैं उनको आपको मीनिंग पहले से पता होना चाहिए, क्योंकि जब भी आप किसी से बात करेंगे या अपनी टीम से डिस्कशन करेंगे तो आप हर बार उसका मीनिंग समझने नहीं बैठेंगे। आप उसमें क्या करेंगे, सीधा बोलेंगे फॉर एग्जांपल सीटीआर, किसका सीटीआर कितना है, इसकी रीच कितनी है, इसके इंप्रेशन कितने हैं। तो अब आपको पहले से अगर मीनिंग पता होगा तो क्या होगा, मैं जो भी टर्म्स बोलूंगा उनका भी आपको पता होगा मतलब क्या है, और अगर आप भी किसी से कम्युनिकेट करना चाहेंगे तो आप सीधे टर्मिनोलॉजीज का यूज करेंगे, क्योंकि अल्टीमेटली आपको टर्म्स याद करनी पड़ेंगी और रट्टा नहीं मारना। दे एक बार उस का मतलब समझ लीजिए, जैसे आपने मतलब समझ लिया आपको हमेशा के लिए वो टर्म याद हो जाएगी और उसके बाद सिर्फ आपको उसे यूज करना है। तो देखिए, होने को बहुत सारी हैं, ऐसा नहीं है कि मैं एक ही वीडियो में सारी कवर कर पाऊंगा, बहुत सारी जैसे जैसे हम प्रोग्रेस करेंगे कोई नई टर्म आ गई तो मैं बताऊंगा, बट यहाँ पर मैं उन टर्म्स को यूज कर रहा हूँ, इंक्लूड कर रहा हूँ जो कि बहुत ही फ्रीक्वेंटली आपके लिए यूज होगी, जो कि मैं बार बार रिपीट करूंगा। तो देखिए यहाँ पर आपको, अच्छा ये जो पीडीएफ है वो आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी और जितने भी मैं टर्म्स बताने वाला हूँ उनका भी जो टाइम स्टैम्प है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो यहाँ पर Facebook ad, ad टर्म्स की बात करता हूँ तो जैसे ही मैंने एकदम में ये माइंड नोट खोला, आपको बहुत सारी टर्म्स मिली हैं, चिंता मत कीजिए, एक एक करके समझेंगे, कोई जल्दीबाजी नहीं है, थोड़ी सी वीडियो लेंदी होगी बट इन्फॉर्मेटिव होगी। आज के बाद इन टर्म्स का मतलब आप नहीं भूलोगे। थोड़ा सा जूम इन कर लेते हैं यहाँ पर और एक एक टर्म को हम समझते हुए चलते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर टर्म है एड। एड का मतलब क्या है, इनका सारा मीनिंग भी मैंने दे रखा है, तो आपको पढ़ना है आप पढ़ सकते हैं, मैं वर्बली बता रहा हूँ आपको। जो एड है, एड का मतलब है कि वो एड कॉपी या फिर जो फाइनल आपका एड है जो यूजर को दिखाई देगा, चाहे आप उसमें इमेज यूज करें, आप उसमें text यूज करें, उसके अंदर आप क्या सीटीआर रखना चाहते हैं, हेडलाइन क्या है, वीडियो क्या है, क्राउजल है, किस टाइप का है, यानी वो फाइनल एड कॉपी, वो कंटेंट जो यूजर को दिखने वाला है उसको हम बोलते हैं एड या फिर एड कॉपी। ठीक है, तो जहां भी मैं एड बोलूं या एड कॉपी बोलूं समझ जाइए हम उस कंटेंट की बात कर रहे हैं जो कि यूजर को दिखने वाला है, उस पूरे स्ट्रक्चर की बात कर रहे हैं। यहां पर सेकंड है Ad सेट। यहां पर सेकंड है Ad सेट, नाम से पता चल रहा है और हमने पहले भी डिस्कस किया है कि Facebook का जो स्ट्रक्चर है, एड्स का स्ट्रक्चर है, उसके अंदर कैंपेन, Ad सेट और एड होता है। Ad सेट का मतलब होता है ग्रुप ऑफ एड।
एक Ad सेट का मतलब होता है सेट, सेट मतलब कलेक्शन ऑफ वन और मोर, कलेक्शन ऑफ टू और मोर थिंग्स, ठीक है। यानी यहाँ पर Ad सेट का मतलब है कि दो या दो से ज्यादा जब ads का कलेक्शन होता है उसको हम बोलते हैं Ad सेट। और Ad सेट हमारा वैसे भी एक लेवल है, यानी एक Ad सेट में हम मल्टीपल Ad कॉपीज या मल्टीपल ads जो है वो रन कर सकते हैं, वो बना सकते हैं। Ad सेट का मतलब है group of ads, group of ads यानी सेट ऑफ ads, ये हम बात करें। Then उसके बाद है बिडिंग स्ट्रैटेजीज। बिडिंग स्ट्रैटेजीज, देखिए हमने ये बात ऑलरेडी डिस्कस की है कि Facebook ad auction कैसे काम करता है, Facebook ads का सिस्टम कैसे काम करता है। तो उसी में एक इंपॉर्टेंट टर्म आती है बिड, यानी जो एडवर्टाइजर है, मान लीजिए मैं एक एडवर्टाइजर हूं, आप एक एडवर्टाइजर हैं, तो हम बिड कर रहे हैं क्योंकि ऑक्शन है तो नीलामी होगी, बोली लगेगी, बिड कर रहे हैं कि हम पर्टिकुलर एक्शन के लिए कितना पैसा स्पेंड कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो बिड है वो उसी चीज को रिप्रेजेंट करता है। यहाँ पर बिड दो तरह से होती है, एक होता है मैनुअल बिड, एक होता है ऑटोमेटिक बिड। ऑटोमेटिक मतलब जो कि Facebook के एल्गोरिथम डिसाइड करती है, ऑटोमेटिकली हमारे बिहाफ पर बिड करती है। और मैनुअल मतलब हमने एक मैनुअल अमाउंट एंटर कर दिया, एक मैनुअल नंबर एंटर कर दिया कि इतना ही पैसा हम देना चाहते हैं, इससे ज्यादा हम यहां पर स्पेंड नहीं करना चाहते फॉर अ पर्टिकुलर एक्शन। तो बिड का मतलब है पर्टिकुलर एक्शन परफॉर्म करने के लिए हम कितना पैसा स्पेंड करने को रेडी हैं, Facebook को देने के लिए रेडी हैं। This is called bid. Manual automatic दोनों होती है, डिटेल में सारी बात करेंगे, बट बिड का मतलब होता है एक पर्टिकुलर अमाउंट जो कि हम दे सकते हैं Facebook को एक पर्टिकुलर एक्शन के लिए। Then यहां पर आता है अमाउंट Spent, नाम से पता चल रहा है फिर भी मैं बता देता हूं। अमाउंट Spent का मतलब है, अच्छा यहाँ पे मैंने लिखा नहीं है, सॉरी। अमाउंट Spent का मतलब है कि यहाँ पर कितना अमाउंट आप अपने ads पर स्पेंड कर चुके हैं, अपने कैंपेन्स पर, अभी तक अपना मार्केटिंग पर कितना अमाउंट आप स्पेंड कर चुके हैं। तो जब भी आप किसी से बात करेंगे तो आप जब रिजल्ट एनालिसिस करेंगे तो सबसे पहले क्वेश्चन यही आएगा कि इस कैंपेन पर, इस Ad पर कितना अमाउंट Spent हो चुका है। अब वो अमाउंट Spent का मतलब है कि आप उसको या तो डेली चेक कर सकते हैं कि भाई डेली कितना अमाउंट Spent हुआ, एक घंटे में कितना अमाउंट Spent हुआ, या टोटल उसका जो लाइफ टाइम है यानी जब से स्टार्ट हुआ है और आज तक टोटल कितना अमाउंट Spent हुआ है। तो आप इसको बाइफर्केट कर सकते हैं आपके कन्वीनियंस के अकॉर्डिंग। पर अमाउंट Spent का मतलब है कितना अमाउंट टोटल अभी तक खर्च हुआ है। Then उसके बाद है Audience. Audience वो लोग हैं जिनको आप टारगेट कर रहे हैं, यानी जो टारगेट, जैसे मान लीजिए आपने Audience टारगेट की जो डिजिटल मार्केटिंग में इंटरेस्टेड हैं, जिनका एज 24 टू 30 इयर्स है, जो फॉर एग्जांपल जोधपुर में रहती है, जो हिंदी बोलती है, कुछ इस तरह का, यानी जो भी आप कैरेक्टरिस्टिक डिफाइन कर रहे हैं अपने target audience की, उन्हीं को हम बोलते हैं Audience. Audience का मतलब target audience जिनको आप अपना Ad शो करना चाहते हैं। ठीक है दोस्तों, इसके बाद बात करते हैं Audience Network. ये एक थोड़ा सा डिफरेंट टर्म है। Audience Network का मतलब ये है कि बेसिकली Facebook ने बहुत सारे वेबसाइट के साथ क्या किया हुआ है, पार्टनर्स किया हुआ है, पार्टनरशिप की हुई है।
इनको बोलते हैं Facebook पार्टनर्ड वेबसाइट, जैसे गूगल में भी होता है। तो Facebook क्या करता है कि ऐसी वेबसाइट के साथ पार्टनर करता है या ऐसी वेबसाइट Facebook के साथ पार्टनर करती है जिनके पास ऑलरेडी बहुत ज़्यादा यूजर बेस है। मान लीजिए हर दिन के दस हज़ार विजिटर आ रहे हैं, ट्वेंटी थाउजेंड विजिटर आ रहे हैं, तो वो लोग क्या करते हैं, वो Facebook के साथ पार्टनरशिप कर लेते हैं और फिर Facebook उनकी वेबसाइट पर अपने ads को शो करता है और इसके बदले में उन वेबसाइट ओनर्स को कुछ अमाउंट पे करता है। इसको बोलते हैं Facebook Audience Network. यहाँ पर आप Audience Network भी इसको बोल सकते हैं, Facebook तो ऑब्वियसली अंडरस्टूड है। तो Audience Network का मतलब क्या हुआ, ऐसा नेटवर्क, ऐसी वेबसाइट्स जहां पर Facebook अपने Ad शो करता है और उन ads को दिखाने के बदले उन वेबसाइट ओनर्स को कुछ अमाउंट पे करता है। ये एप्लीकेशन भी हो सकती हैं, ये वेबसाइट भी हो सकती है। इसके बाद करते हैं एवरेज CPC. देखिए एवरेज CPC का मतलब है, पहले समझिए CPC का क्या मतलब है। CPC का मतलब है कॉस्ट पर क्लिक। CPC का क्या मतलब है, कॉस्ट पर क्लिक। इसका मतलब यह है कि आप एक क्लिक पर कितना कॉस्ट बियर करते हैं। मान लीजिए आपने Ad चलाया वेबसाइट ट्रैफिक के लिए, अब एक लिंक क्लिक पर, यानी जैसे एक बार क्लिक हुआ उस Ad पर, उस पर कितना अमाउंट आपका कटा, कितना अमाउंट खर्च हुआ, उसको बोलते हैं कॉस्ट पर क्लिक, CPC। अब एवरेज CPC का मतलब क्या है, मान लीजिए टोटल आपके टेन जो है वो क्लिक्स हुए हैं, टेन क्लिक्स हुए हैं आपके Ad पर और टोटल आपका फिफ्टी रुपीज जो है वो स्पेंड हो गया। अब एवरेज अगर मुझे निकालना है तो मैं क्या करूंगा, total amount spent divided by total number of clicks, यानी पचास रुपए खर्च हुए उसको मैं डिवाइड कर दूंगा टोटल नंबर ऑफ क्लिक्स जो है मेरे दस, निकल के आ जाएगा फाइव रुपीज पर क्लिक, यानी मेरा एवरेज CPC निकल के आ गया पांच रुपए पर क्लिक। तो total clicks, total amount spend divided by total number of clicks is called average CPC, कि ऑन एन एवरेज एक क्लिक पे मेरा पैसा कितना कट रहा है। समझ में हो सकता है किसी क्लिक पे दस रुपए कट रहे हो, किसी पे दो रुपए कट रहे हो, बट अगर मैं एवरेज निकालूंगा तो उसके बाद सिक्स रुपीज एवरेज मेरा आ जाएगा। तो इसको बोलते हैं एवरेज CPC. CPC का मतलब है कॉस्ट पर क्लिक, एक क्लिक पर कितना मेरा पैसा कट रहा है। इसके बाद करते हैं budget. Budget का मतलब आप कितना खर्च करना चाहते हैं, ठीक है। देखिए दोस्तों, मैं जो है वो काफी इजी लैंग्वेज में समझा रहा हूँ, डिटेल में मैंने इसलिए लिखा हुआ है कि आप इस डॉक्यूमेंट को हमेशा के लिए सेव करके रख सकते हैं जब भी आपको डिटेल में पढ़ने की इच्छा हो। budget का मतलब है कि कितना budget आप स्पेंड करना चाहते हैं अपने कैंपेन पर, अपने Ad पर। मान लीजिए आपने बोला कि मैं फाइव हंड्रेड रुपीज़ का budget पर डे खर्च करना चाहता हूं, तो भी एक budget है। आपने बोला कि मैं डेली budget नहीं खर्च कर सकता या डेली budget डिसाइड नहीं कर सकता, मैं तो total budget twenty five thousand rupees allocate कर रहा हूं, तो ये भी एक budget है। तो budget डेली भी हो सकता है, budget लाइफ टाइम भी हो सकता है। और जो budget है वो दो लेवल पे हम डिसाइड करते हैं, एक कैंपेन लेवल पर डिसाइड करते हैं और एक Ad सेट लेवल पर डिसाइड करते हैं कि budget कितना एलोकेट करना है। ठीक है दोस्तों, तो budget, क्योंकि जब भी आम भाषा में हम बोलेंगे कि Ad चलाना है तो सबसे पहले हम यही पूछते हैं budget कितना है, डेली budget बताओ या फिर टोटल budget बताओ। तो budget का मतलब है कितना आपके पास मनी है, कितना आपके पास टोटल अमाउंट है जो कि आप स्पेंड कर सकते हैं।
इसके बाद है कैंपेन। कैंपेन मुझे बताने की जरूरत नहीं है, जितने भी ads हैं, जितने भी Ad सेट है वो एक कैंपेन के अंडर बनते हैं। यानी सबसे पहले लेवल क्या आता है, याद कीजिए वो वीडियो, सबसे पहले लेवल आता है कैंपेन लेवल, फिर आता है Ad सेट लेवल, फिर आता है Ad लेवल। कैंपेन के अंडर बहुत सारे Ad ग्रुप्स हो सकते हैं, बहुत सारे Ad सेट हो सकते हैं और हर Ad सेट के अंदर बहुत सारी Ad कॉपीज हो सकती हैं। अभी यहाँ पर आपको मेरा एक स्क्रीनशॉट दिखाई दे रहा होगा Ad कैंपेन स्ट्रक्चर के बारे में। उसमें आप देखिए कैंपेन के अंडर बहुत सारे जो, जो भी आप कर रहे हैं, चाहे वो Ad सेट बना रहे हैं, Ad कॉपी बना रहे हैं, सब कुछ उस कैंपेन के अंडर रहता है। ठीक है दोस्तों, तो कैंपेन का मतलब है एक पर्टिकुलर आप कह सकते हैं group of ad sets and ad everything, that is a campaign. Then उसके बाद campaign spending limit. Campaign spending limit का मतलब क्या है दोस्तों कि यहां पर आप एक पर्टिकुलर कैंपेन पर कितना पैसा खर्च कर सकते हैं। हाँ, अब जरूरी नहीं कि उस कैंपेन में एक ही Ad सेट हो, मल्टीपल Ad सेट हो सकते हैं, मल्टीपल Ad कॉपीज हो सकती है, बट एक कैंपेन के पीछे या एक, एक कैंपेन के ऊपर आप कितना पैसा खर्च कर सकते हो, कितना अमाउंट जो है वो स्पेंड कर सकते हो। अब ये लिमिट है, लिमिट का मतलब है कि आपने मान लीजिए इस एक पर्टिकुलर कैंपेन है ए, उसकी जो लिमिट है वो सेट कर दी है टेन थाउजेंड रुपीज। इसका मतलब है कि जब तक वो कैंपेन चलेगा, टोटल जब भी जितना भी उसका ड्यूरेशन है उसमें मैक्सिमम वो दस हजार रुपये ही खर्च कर पाएगा। दस हजार के बाद ऑटोमेटिकली वो बंद हो जाएगा, ऑटोमेटिकली वो बंद हो जाएगा। तो आपने एक लिमिट सेट कर दी कि इतना लिमिट से ज्यादा मेरा खर्चा नहीं होना चाहिए इस पर्टिकुलर कैंपेन के पीछे। समझ में आ रहा है दोस्तों? तो इसको बोलते हैं कैंपेन स्पेंडिंग लिमिट। उसके बाद आता है क्लिक्स। क्लिक्स का मतलब है कि आपके जो भी Ad है, आपने जो भी Ad बनाया है उससे यूजर का इंटरेक्शन क्या है, उस पर कितनी बार वो क्लिक कर रहा है। अब वो क्लिक चाहे वीडियो को प्ले करने के लिए हो सकता है, लाइक के बटन को हो सकता है, शेयर हो सकता है, कमेंट हो सकता है, किसी भी तरह से, बट जैसे ही उसने उस Ad पर क्लिक किया, ठीक है, तो वो काउंट होगा as a, as a individual click, चाहे वो लाइक के बटन पे हो, वीडियो व्यू हो, यानी कितनी बार वो इंटरेक्शन हुआ है आपके Ad से, उसको हम बोलते हैं क्लिक। समझ में आ रहा है? तो हम ये पूछते हैं कई बार कि दस दिन का कैंपेन चल गया, कितने क्लिक्स आए, यानी कितनी बार यूजर ने इंटरेक्शन किया। Then उसके बाद कन्वर्जन। कन्वर्जन का मतलब हम लास्ट वीडियो में ही हमने डिस्कस किया था कि एक पर्टिकुलर सेट ऑफ एक्शन या एक पर्टिकुलर एक्शन जो हम परफॉर्म करवाते हैं उसको हम कन्वर्जन बोल सकते हैं। तो कितने नंबर ऑफ कन्वर्जन आए, फॉर एग्जांपल मेरा ए, एक प्रोडक्ट बिकना एक कन्वर्जन के बराबर है, यानी जितने भी प्रोडक्ट बिकेंगे वो मेरा कन्वर्जन काउंट होगा। तो मान लीजिए पचास प्रोडक्ट बिके तो कितने कन्वर्जन हो गए, फिफ्टी, पचास। तो हम जब कन्वर्जन कैंपेन चलाते हैं तो हम ये पूछते हैं कि इस पर्टिकुलर कैंपेन ने अभी तक कितने कन्वर्जन्स प्रोड्यूस किए हैं, कितने कन्वर्जन डिलीवर किए हैं। तो total number of conversion is fifty। तो हमने कन्वर्जन सेट किया हुआ है एज अ सेल्स, तो यानी 50 हमारी सेल्स हुई। समझ में आ रहा है दोस्तों आपको? तो कन्वर्जन का मतलब ये है।
उसके बाद है कॉस्ट पर एक्शन, इसको शॉर्ट फॉर्म में आप बोल सकते हैं CPA, CPA cost per action. इसका मतलब है कि अगर आपने कोई भी जो कन्वर्जन सेट कर रखा है या कोई भी एक्शन सेट कर रखा है, चाहे वो सेल्स है, लीड है, न्यूज़ लेटर साइन अप है, कुछ भी हो सकता है, तो जो भी आपने टारगेट एक्शन सेट किया हुआ है, एक टारगेट एक्शन को परफॉर्म करवाने के लिए, यानी एक एक्शन परफॉर्म करवाने के लिए कितनी कॉस्ट आपकी आती है। मान लीजिए आपने जो एक्शन है या कन्वर्जन आप बोल सकते हैं वो आपने सेट किया हुआ है सेल्स, या फिर मैं वो लीड्स का एग्जांपल लेता हूँ, यानी लीड को आपने एज अ एक्शन परफॉर्म किया हुआ है, सेट किया हुआ है, और आप चाहते हैं कि जो भी यूजर वेबसाइट पर आए वो लीड फॉर्म को सबमिट करे। तो अब आपका जो, और एक लीड फॉर्म सबमिट करने में मान लीजिए आपकी सौ रुपए की कॉस्ट आ रही है, यानी आपका सीपीए कितना हो गया, कॉस्ट पर एक्शन कितना हो गया, हंड्रेड रुपीज। आपका कॉस्ट पर एक्शन कितना हो गया, हंड्रेड रुपीज, यानी एक एक्शन परफॉर्म करवाने में Facebook हंड्रेड रुपीज का कॉस्ट आपको दे रहा है, यानी एक जो भी आपके कैंपेन का budget है उसमें हंड्रेड रुपीज एक सीपीए की कॉस्ट है। अब एवरेज निकालनी है तो वही total number of budget, total budget spend divided by total number of CPA, total sorry cost per action, ठीक है, उससे टोटल नंबर ऑफ कन्वर्जन निकल जाएंगे आपके। समझ में आ रहा है दोस्तों? Then उसके बाद CPC, ये मैंने अभी बताया, कॉस्ट पर क्लिक, एक क्लिक पर कितना आपका कॉस्ट प्रोड्यूस हो रहा है। Then CTR बहुत इंपॉर्टेंट है। सीटीआर का मतलब है क्लिक थ्रू रेट, सीटीआर का मतलब है क्लिक थ्रू रेट, इसका मतलब है कितने नंबर ऑफ टाइम्स वो Ad जो है वो आपका अपीयर हुआ और कितनी बार उस पर क्लिक हुआ, यानी कितनी बार वो यूजर को दिखाई दिया या टोटल नंबर ऑफ टाइम्स कितनी बार वो दिखाई दिया और कितनी बार क्लिक हुआ, ये, ये जो परसेंटेज है या ये जो रेशियो है इसको बोलते हैं क्लिक थ्रू रेट। इससे आपको पता चलता है कि आपकी जो Ad की रेलेवेंसी है वो कितनी। मान लीजिए आपका Ad सौ बार दिखाई दिया लेकिन क्लिक दो बार ही हुआ, तो सीटीआर कितना हो जाएगा, two divide by hundred into hundred, percentage निकालना है तो आपको तो दो परसेंट, यानी आपकी सीटीआर कितनी है, दो परसेंट, यानी सौ में से सिर्फ दो बार ही आपके Ad पर क्लिक होता है। तो अब उसके बहुत सारे रीजन हो सकते हैं, या तो Ad रिलेवेंट नहीं है, आई कैची नहीं है, या Ad की क्वालिटी जो है वो बहुत अच्छी नहीं है। लेकिन सीटीआर का मतलब होता है क्लिक थ्रू रेट, कितने नंबर ऑफ टाइम्स दिखा और उसमें से कितने नंबर ऑफ टाइम्स क्लिक हुआ, उसका जो रेशियो है उसको हम बोलते हैं सीटीआर। Then उसके बाद एंड डेट, जब आप भी आप कैंपेन रन करते हैं तो कैंपेन का एक स्टार्टिंग डेट देते हैं और एक एंडिंग डेट देते हैं। तो स्टार्टिंग डेट आपने डिसाइड किया मान लीजिए twenty first April two thousand twenty two, ending date decide किया आपने twenty eighth April two thousand twenty two. तो जो एंडिंग डेट आपने सेलेक्ट किया उसको ही हम बोलते हैं सिंपली एंड डेट, और ऐसे ही स्टार्टिंग डेट भी होती है। इसके अलावा है फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी का मतलब है कि कितनी बार एक यूजर को कितनी बार आपका Ad शो हुआ। मान लीजिए एक यूजर को 10 बार आपका Ad शो हुआ तो जो फ्रीक्वेंसी है वो है 10, जो फ्रीक्वेंसी है वो है 10। अब लेकिन हर यूजर के लिए फ्रीक्वेंसी हम निकालने नहीं बैठेंगे, हम एवरेज फ्रीक्वेंसी निकालते हैं। इसका मा-, इसका मतलब है मान लीजिए कि आपके टोटल 10 यूजर्स को आपका Ad दिखाई दिया, ऑन एन एवरेज 10 यूज़र आपको टोटल दिखाई दिया और आपका जो टोटल नंबर ऑफ इंप्रेशन है, इसको मैं बताऊंगा रीच इंप्रेशन बोलते हैं। रीच मान लीजिए कि रीच होता है टोटल नंबर ऑफ यूजर्स, कितने लोगों को दिखाई दिया, 10 लोगों को दिखाई दिया तो रीच हो गया 10। इंप्रेशन कितनी बार दिखाई दिया, हो सकता है एक यूजर को एक से ज़्यादा बार दिखाई दिया हो, ठीक है। तो टोटल मान लीजिए आपके जो इंप्रेशन है वो 30, कितने लोगों को दिखाई दिया वो है 30, नंबर ऑफ यूजर है, सॉरी नंबर ऑफ यूजर है 10 और कितनी बार दिखाई दिया यानी नंबर ऑफ इंप्रेशन है 30। अब अगर मुझे फ्रीक्वेंसी निकालनी है तो मैं क्या ये मैं बोल सकता हूँ कि 30 डिवाइड बाई 10 इक्वल टू 3, यानी ऑन एन एवरेज एक यूजर को 3 बार दिखाई दिया। हो सकता है एक यूजर को 10 बार दिखाई दिया और दूसरे को एक ही बार दिखाई दिया, पर अगर एवरेज में निकालूं तो 30 impressions divide by 10 user equal to 3, यानी एक यूजर को ऑन एन एवरेज 3 बार यहां पर दिखाई दिया, तो फ्रीक्वेंसी कितनी हो गई मेरी, 3। समझ में आ रहा है दोस्तों? तो हम ये भी पूछते हैं कि फ्रीक्वेंसी कितनी है, जो एड शो की फ्रीक्वेंसी है वो कितनी है, जितनी ज़्यादा होगी उतना ज़्यादा हमारे लिए अच्छा। देन उसके बाद इंप्रेशन, ये मैंने अभी समझाया। इंप्रेशन का मतलब है कितने नंबर ऑफ टाइम्स, कितने लोगों को दिखाई दिया यह मैटर नहीं करता, कितनी बार दिखाई दिया। एक यूजर को अगर 10 बार दिखाई दिया तो 10 उसका इंप्रेशन काउंट होगा, यूजर एक काउंट होगा, लेकिन 10 बार अगर एक यूजर को दिखाई दिया तो 10 जो है वो नंबर ऑफ इंप्रेशन काउंट होगा। क्लियर है? देन उसके बाद life time budget. Life time budget का मतलब है कि टोटल उस कैंपेन के लिए या उस Ad सेट के लिए आप कितना बजट अलोकेट करना चाहते हैं कि ये बजट ही है टोटल। अब ये बजट और प्लस एक ड्यूरेशन भी आप सेट करते हैं कि ये बजट इतने दिन में खर्च कर, करना चाहता हूं, तो टोटल लाइफ टाइम बजट ये होगा मेरा, जो भी एक पर्टिकुलर टाइम है उसके अकॉर्डिंग। देन उसके बाद लिंक क्लिक्स, ऊपर हमने देखा था क्लिक, लेकिन यहाँ पे बात करें लिंक क्लिक, इसका मतलब अगर मान लीजिए आपके ऐड में कोई लिंक मेंशन है या कोई लिंक आपने मेंशन किया हुआ है किसी डेस्टिनेशन का, किसी ऐप का, किसी आ, मतलब किसी भी चीज़ का, यूट्यूब चैनल का, किसी का भी लिंक मेंशन, यूआरएल मेंशन किया हुआ है, उस लिंक पर कितने क्लिक होते हैं वो कहलाता है लिंक क्लिक। अगर सिर्फ क्लिक बोलेंगे तो ऐड पे ओवरऑल कहीं भी क्लिक हो सकता है, लेकिन अगर लिंक क्लिक बोलेंगे तो मतलब किसी लिंक पर अगर क्लिक हुआ है तो ही वो काउंट होगा। इसके बाद नेक्स्ट है ऑन फेसबुक परचेजेस। इसका मतलब है फेसबुक के जितनी भी प्रॉपर्टीज़ है, जैसे मैसेंजर है, पेजेस हैं, उन पर अगर कोई परचेजेस होती है, मतलब आप कोई ऑफरिंग देते हैं, मान लीजिए आपने कुछ प्रोडक्ट लिस्ट किया हुआ है फेसबुक मार्केट प्लेस पर, ठीक है, और वहाँ पर जाकर कोई उसे परचेज करता है, तो अगर फेसबुक की ओन्ड प्रॉपर्टीज़ जो है उन पर अगर आपका ऐड दिखता है और उस पर परचेज होती है, उसको बोलते हैं ऑन फेसबुक परचेज, यानी फेसबुक पर परचेज हो रही है या फेसबुक की जो भी ओन्ड प्रॉपर्टीज़ हैं उन पर परचेज हो रही है, ठीक है दोस्तों। देन उसके बाद है प्लेसमेंट। प्लेसमेंट का मतलब है कि आपका ऐड कहाँ दिख रहा है, ये सारी बात करेंगे, ऐड कहाँ दिख रहा है। अब क्योंकि मैंने डिस्कस किया था प्रीवियस वीडियोस में भी कि जो फेसबुक पर हम ऐड रन करते हैं वो डिफरेंट डिफरेंट जगह पे दिख सकता है, आपके न्यूज़ फीड में दिख सकता है, डेस्कटॉप पे चला रहे हैं तो साइड में दिख सकता है, अगर आप कुछ सर्च कर रहे हैं तो दिख सकता है, वीडियो देख रहे हैं उसके बीच में दिख सकता है, अगर आप कुछ सर्च कर रहे हैं और सर्च करने के बाद किसी पेज पर आ रहे हैं तो दिख सकता है, ग्रुप में दिख मतलब हर जगह दिख सकता है, स्टोरी में आपको दिख सकता है, इंस्टाग्राम पे आप देख रहे हैं तो न्यूज़ फीड में, स्टोरी में, तो यानी अलग अलग प्लेसमेंट हर ऐड की होती है। तो हम ये देखते हैं कि ये ऐड कहाँ कहाँ शो हो रहा है, किस प्लेसमेंट पर शो हो रहा है। समझ में आया दोस्तों? तो ये प्लेसमेंट है, सब कुछ लिखा हुआ है, इसीलिए मैंने आपको लिखा हुआ है, मैं वर्बली आपको समझा रहा हूँ, आपको पढ़ना है तो आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। ये पीडीएफ का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा।
देन उसके बाद पोटेंशियल रीच। पोटेंशियल रीच का मतलब दोस्तों ये है कि जब भी आप कैंपेन बनाते हैं, Ad सेट बनाते हैं, तो जो भी आपने टारगेटिंग की है, budget किया, सेट किया है, लोकेशन किया, जो भी चीज़ है, मतलब जितने ऑप्शन आपने सेट किए हैं उसके बेस पर Facebook आपको एक एस्टिमेटेड रीच जो है, जिसको हम बोलते हैं पोटेंशियल रीच, कि इतने नंबर ऑफ लोगों तक आप पहुंच सकते हैं। यहाँ पे आपको स्क्रीनशॉट दिख रहा होगा कि जब भी आप Facebook पर Ad सेट क्रिएट करते हैं तो वहाँ पे आपको potential reach, potential impression, potential click आपको दिखाता है कि डेली बेसिस पे आपको कितने नंबर ऑफ यूजर्स तक पहुंचाएगा Facebook. एक रेंज देता है मिनिमम टू मैक्सिमम कि इतने से इतने के बीच में आपको एक रीच मिल सकती है। रीच का मतलब क्या है? टोटल नंबर ऑफ यूजर्स जो आपका ऐड देख रहे हैं, उसको बोलते हैं रीच। देन देखिए देखिए यहाँ पर रीच आ गया, तो वही है कि जितने नंबर ऑफ पीपल, जितने नंबर ऑफ यूजर आपके ऐड को देख रहे हैं उसको हम बोलते हैं रीच। इंप्रेशंस नहीं है ये, इंप्रेशन का मतलब है कितनी बार एक यूजर दस बार देखेगा तो रीच एक ही काउंट होगी, लेकिन इंप्रेशन दस काउंट होंगे। क्लियर है दोस्तों? देन उसके बाद है यूनिक क्लिक्स। यूनिक क्लिक्स का मतलब है कि जो यूजर्स हैं वो कितनी बार क्लिक करें। मान लो एक यूजर ने दो बार क्लिक किया तो टोटल क्लिक्स तो दो काउंट होंगे, पर यूनिक क्लिक एक ही काउंट होगा, मतलब एक पर्टिकुलर यूजर ने कितनी बार उस पर काउंट क्लिक किया, यूनिक क्लिक कितने हुए। यानी रिपीट क्लिक, रिपीट क्लिक की बात नहीं कर रहे हम, यूनिक क्लिक की बात कर रहे हैं कि कितने नंबर ऑफ यूजर्स ने वहां पर क्लिक किया और यूनिक क्लिक उसमें से कितने थे। मान लीजिए हो सकते हैं कि चार सौ क्लिक्स थे, उसमें से दो सौ लिंक क्लिक्स थे और सौ जो है वो यूनिक क्लिक्स थे, फॉर एग्जाम्पल ऐसा हो सकता है। तो clicks, total number of clicks, link clicks, link पर जितने हुए वो, और यूनिक क्लिक का मतलब है पूरे ऐड पर कहीं भी क्लिक हुआ हो पर कितने यूनिक क्लिक हुए हैं, मतलब कितने नंबर ऑफ यूनिक यूजर्स ने उस पर क्लिक किया। मान लीजिए सौ टोटल यूनिक क्लिक्स थे तो सौ वहां पर यूनिक क्लिक्स काउंट हो गए। तो ये कुछ टर्मिनोलॉजीज थी दोस्तों जो है Facebook ads के लिए इंपॉर्टेंट है। ये देखिए इतनी बड़ी एक लिस्ट बन चुकी है, पता भी नहीं चला कब बन गई। तो ये ऐड जो Facebook ads में, इसमें बहुत सारी और टर्मिनल रिपोर्ट के टर्म्स में आएंगे, अभी तो काफ़ी चीज़ें आएंगी, पर ये कुछ ऐसी टर्मिनोलॉजीज हैं जिनको मैं बार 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 यूज़ करूंगा, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है और इसको रट्टा भी नहीं मारना, ऑनेस्टली कि रट्टा नहीं मारना है, समझते हुए चलना है। अगर अभी आप याद नहीं रख पा रहे हैं सारी चीज़ें, कोई प्रॉब्लम नहीं, जैसे जैसे हम ऐड की इस सीरीज़ में जो है वो आगे प्रोग्रेस करेंगे वैसे वैसे आपको पता चलता जाएगा, और इतनी बार हम प्रैक्टिस करेंगे, इतनी बार मैं बोलूँगा कि आपके दिमाग में वो चीज़ छप जाएगी। तो चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन हाँ, मैं एज अ इंस्ट्रक्टर मेरा ये फ़र्ज़ है कि मैं आपको पहले ही you know ये प्रोवाइड करा दूँ, ताकि मिडिल ऑफ द कोर्स में आपको ये ना लगे कि ये चीज़ पहले पता ही नहीं गई। इस वीडियो के लिए दोस्तों इतना ही, मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अब हम जो स्ट्रेट अवे जंप करने वाले नेक्स्ट वीडियोस में, वो कैंपेन कैसे क्रिएट करते हैं, एक ऑब्जेक्टिव लेंगे, ऑब्जेक्टिव के साथ एक बिजनेस को अटैच करेंगे, Audience को देखेंगे, प्लेसमेंट देखेंगे, बहुत सारी चीज़ें देखने वाले हैं। तो वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले पाने के लिए अभी के अभी चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन को दबा दो, और अगर आपके भी नोन में बहुत सारे लोग हैं जो इस सीरीज़ को you know Facebook ads को सीखना चाहते हैं, तो इस सीरीज़ का जो लिंक है वो भी दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, शेयर करो ज़्यादा से ज़्यादा यार, जितना हो सके फैला दो, क्योंकि free of content, free of cost जो है वो कंटेंट दे रहा हूँ, वैल्यूएबल कंटेंट दे रहा हूँ आपको, जितना इन्फॉर्मेटिव, जितना रिसर्च बेस्ड लेटेस्ट कंटेंट हो सकता है वो दे रहा हूँ। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें और देखते रहें my online master.